सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं referencing style in research methodology दोस्तो जब हम research करते तो उसके अंदर हमें अलग अलग जगह से data collection करना पड़ता है और review of literature भी करते तो उस time हमें reference देना पड़ता है कि हमने information कहां कहां से ली हुई है और यह जो reference लेते हैं और लिखते हैं तो उनका style अलग हो सकता है तो उन्हीं के बारे में आज हम बात करेंगे दोस्तो इसमें से पहले question आज के है यूजी से net exam के अंदर तो यह topic करना हमाली बहुत ज्यादा important है तो इस वीडियो का पूरा देखना द्यान से देखना दोस्तो अगर आपको net और ज्यार्फ चाहिए तो हमारा paid course से जोईन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नंबर एक 2022 के new updated notes देंगे नंबर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के question paper Hindi English में देंगे type of company question से जो भी question आचके वो अलग है यानि कि सब topic wise question भी आपको मिलने वाले है नंबर पांच के दोस्तो हम आपको old 10 unit की add free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math or TI के सभी question का solution provide करवाएंगे और इसके सांसा हम आपको ये व पुछे जाते हैं उनके बारे हम बात करते हैं तो number 1 पर आता है AP style आता है number 2 MLA style और number 3 Chicago style आता है और इसके अंदर सबसे पहले हम बात करते AP style की AP style क्या होता है इसके अंदर दोस्तों एक तो direct question ये आता है कि इसकी full form क्या है ये question आया हुआ है तो इसकी full form हमें पता होना चाइ American Psychological Association, यह इसकी full form है, दोस्तो यह आपको पता होना चाहिए, और इसकी सुरुवात कब हुई थी, 1929 के अंदर इसकी सुरुवात हुई थी, और यह Social Sciences के अंदर इसका यूज किया जाता है, Business के अंदर Criminal Justice और Economics Law इतियादी के अंदर इसका यूज किया जाता है, main इसके अंदर दोस्तो एक और चीज आती है कि इसका जो style होता है referencing style किस तरह का होता है किस तरह से हम reference लिखते हैं यह पता होना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यहाँ पर दोस्तो हम आपको with example दिखाएंगे कि किस तरह से यह हमें referencing style लिखने है और किस तरह से इसमें से question आए वो सारे चीज़ें आपको आज दिखाने वाले है सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तो इसके style के बारे हम बात करते हैं तो दोस्तो एपी style के अंदर सबसे पहले last name आता है और फिर आता है first name last name का मतलब जैसे मानके चले रवी कुमार है रवी कुमार के अंदर कुमार last name हो गया तो जो last name है कुमार वो सबसे पहले आएगा last name फिर first name फिर डोट आएगा दोस्तो यह चीज़ देखो दोस्तो लास्ट नेम और उसके बाद में यह इस तरह से डोट यह आएगा कुमा आएगा कुमा इसको बोलते है यह कुमा एगा फिर first name फिर डोट फिर ब्रैकेट के अंदर यह आएगा दोस्तों यह एक चीज चोटी च्छोटी चीज़ें हमें ध्यान रखना जारूरी है दोस्तों जो एयर वो ब्रैकेट के अंदर है और last name के बाद में comma है first name के बाद में dot है ear bracket के अंदर है फिर comma है यानिकि full stop है और फिर book title है फिर full stop है फिर palace है और double dot है और फिर उसके बाद में publication है तो ये सारी चीजे हमें पता होना जरूरी है और जब हम question करेंगे अभी तो उसके अंदर आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जा होगे तो रवी कुमार के अंदर कुमार जो उसका last name आ गया या गया last name इसका कुमार और उसके बाद में रवी रवी का आर ही आएगा दोस्तों first words वह है वही आएगा उसके अंदर रवी में आर ठीक है आर लिग दिया हमने आर के बाद डोट फिर bracket में 2015 dot effect of TV dot उसके बाद मे पहले सियानि कि कहां से ये publication हुआ है रोहत तक हो गया और फिर अजन्ता publication किस ने publish किया है ये तो वह हो जाएगा अब हम दोस्तों इसके अंदर जो question आया है हमारा उसके बारे में बात करते हैं दिसंबर 2012 के अंदर question आया था इसमें हम इसको अच्छे से समझने की कोशिस करत हैं और अभी मेरे पास कुछ दिन पहले भी एक student का वह आया था WhatsApp पे message आया था तो वह कह रहा था कि sir इसमें मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि option number A और B के अदर A और D के अंदर क्या difference है मेरे को समझ में नहीं आ रहा अगर हम normal तरीके से देखे तो दोनों के दोनों हमें similar देख A दिया दोस्तों यहाँ पे A P A style का A answer दिया है अब दोस्तों हम A और D के अंदर क्या difference है वो हम देखने की कोसिस करते हैं यहाँ पे देखिए सर्मा सर्मा के बाद में यह देखिए कॉमा यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ यह कॉमा आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ह आपको बिल्कुल असानी से समझाने की कोशिस करूँगा देखिए यहां पर हम ए यह है हमारा ए और यह है हमारा डी इन दोनों के अंदर हम डिफरेंस देखने की कोशिस करेंगे कि क्या अंतर है इन दोनों के अंदर यहां पर इन्होंने क्या है कॉमा लगाया हुआ है और यह यहाँ पर इन्होंने क्या है, फुल स्टोप लगाया हुआ है, ठीक है, यह मेजर इसके अंदर डिफरेंस हो गया है, उसके बाद में हम बात करें, वी, वी के बाद फुल स्टोप है, दोनों में सेम है, फिर 2010 है, यह ब्रैकेट के अंदर है, ब्रैकेट के अंदर है, लेकिन य और यहां पे देखे यहां पे हमारा यह कॉमा है और लेकिन यहां पे देखे डी के अंदर यहां पे फुल स्टॉप है और यहां पे कॉमा है तो यह इन्होंने यहां पे अंतर किया हुआ है यह आप डिफरेंट्स यहां पे बिलकुल असानी से यहां पे देख सकते हैं अब य यह जो है यह दोस्तों यह पूरा का पूरा यह जो format है इसके अंदर fit बैठ रहा है तो इस तरह से दोस्तों हमें हर एक छोटी-छोटी चीज पर ध्यान देना होगा APO format के अंदर और हम बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं यह देखें जैसे last name last name आ गया सर्मा आ गया फिर कॉमा आ गया फिर वी आ गया फिर फुल स्टोप आ गया फिर year 2010 ब्रैकेट के अंदर फिर फुल स्टोप fundamental of computer science फिर आ गया फुल स्टोप और फिर नई दिल्ली आ गया और फिर double dot और फिर टाटा मेगरो फिल यह आ गया तो दोस्तों आप देख सकते हैं बिल्कुल असानी से इस question को आप कर सकते हैं और मैं उमेद कर रहा हूँ आपको एक question समझ में आ गया होगा और फिर भी अगर आपको कोई problem है तो आप हमें WhatsApp पे contact कर सकते हैं और यहाँ पर दोस्तों हमने English में भी question दिया हो आप English में भी इसको देख सकते हैं यहाँ पर Hindi English दोनम इसको आप देख सकते हैं और एक और book का जो title है दोस्तों वह क्या आएगा italic आएगा तिर्चा करके आएगा वहाँ पर ठीक है book के अलावा अगर कोई और चीज है magazine विगरा है तो जो book का title है दोस्तों simple आएगा ठीक है यह चीज आप बहुत ध्यान रखना APA style के अंदर अब इसका भी मैं एक example दिखाता हूँ जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा यह हमारा question आया था दोस्तों साइद 2013 के अंदर एक question आया था यहाँ पर देखी इन्होंने पूछा वागी निम लिखत में से कौन कौन APA style के संदर्ब में कि में सही है कौन सा APA style के अंदर सही है वो हमें बताना है तो इसका answer इन्होंने दिया दोस्तों B, C, D यहाँ पर इन्होंने answer दिया हुआ है तो B, C, D देखते दोस्तों B, C और D यह है B के अंदर है लेखकों के नाम उल्टा करके लिखे अंतिम नाम पहले यह इसकी बात विल्लकुल सही है दोस्तों अभी हम करके आये है APA style के अंदर करके आये अगर यहाँ पर हमें पुष्टक वगरा दिया या फिर जर्नल दिया है तो उसके जो title है book का title है वो हमें italic के अंदर लिखना है यह C आजाए यह D के अंदर है संदर्व सुची प्रविष्टों का वरणानू करन में सुची यन करना अब इसको आप English में देख लीजिए जि A नाम से related जो भी reference है वो लिखने चाहिए फिर B से फिर C से फिर D से इस तरह इस तरीके से alphabetically हमें चलना है यह चीज होगी दोस्तों तो यह दो question आयो हैं दोस्तों हमारे APA style से related आप इन दोनों को अच्छे से देख लेना और आगे हम बात करते हैं दोस्तों आगे हमारे पास MLA style है दोस्तों MLA style के अंदर भी दोस्तों हमें इसकी full form हम पता होना जरूरी है MLA style के अंदर MLA style की full form है दोस्तों modern language association in America of America और यह कब होगा था 1985 के अंदर इसको शुरू किया गया था और इसका भी हम देखते दोस्तों इसको कहां कहां पर यूज किया जाता है Humanity and Literature के अंदर इसका यूज किया जाता है और इसका जो format है दोस्तों इसका format हम देखते है last name first name same वैसे यह दोस्तों जैसे AP style के अंदर था और इसमें भी यह देखे यह कॉमा है यहाँ पे और उसके बाद भी full stop है यहाँ पे और यहाँ पे देखे book name आ गया उसमें क्या था AP style के अंदर क्या था यहाँ पे first name के बाद हमारा year था year bracket के अंदर दिया हुआ था लेकिन यहाँ पे जो year है दोस्तों year सबसे last में दिया हुआ है और देखे book name के बाद आगया पहले साइगा फिर publication आगया यह सारी के सारी चीज़े सही है दोस्तों लेकिन बस इसमें year जो है दोस्तों year last में है और year क्या है बगैर bracket के यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है without bracket यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है यहाँ पे हम एक और जैसे example देखते है जैसे यह हो गया कुमार राजिस.effect of tv और रोहतक अजंता पब्लिकेशन और फिर कॉमा और फिर 2015 यहाँ पे यह आ सके अब यह देखें दोस्तों इह कॉश्चन आया था हमारा जून 2013 के अंदर कॉशन आया हुआ है इसके इसके अंदर भी आप सभी उप्सन देखेंगे ना तो बिल्कुल सेम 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 आपको option दिख रहे हैं सभी के सभी लेकिन हमें देखना कि क्या difference है इसके अंदर अब इसके अंदर देखिए option number d हम देखते हैं और option number c ये दो हम देखते हैं दोस्तों इन दो के अंदर क्या difference है यहाँ पर देखिए दोस्तों यह देख गया यहाँ यह देखिए नई दिल्ली के बाद में यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है लेकिन नई असानी से पता कर सकते हैं अब देखिए और में हम देखें जैसे बी के अंदर हम बात करें तो देखें होल के बाद कॉमा तो सही है लेकिन यहाँ पर क्या है यहाँ पर फुल स्टोप आना था दोस्तों यहाँ पर क्या है फुल स्टोप आना था लेकिन इन्होंने यहाँ पर क क्या दे दिया कॉमा दे दिया तो इस वज़े से ही उप्शन गलत हो गया ठीक है तो इस तरह से आप बिल्कुल असानी से पता कर सकते दोस्तों कहां कहां पे गलतियां हैं और बिल्कुल असानी से कॉस्चन कर सकते आप प्रैक्टिस करना दोस्तों बिल्कुल असानी से एक्ज होना जरूरी है यहां पर आप देख लेना दोस्तों दोनों चीजे बिल्कुल असानी से और आगे हम बात करते हैं दोस्तों एक कोई कोशन नहीं आया लेकिन फिर भी हम इसको देख लेते हैं शिकागो श्टाइल है दोस्तों इसके इंदर क्या है लास्ट नेम आएगा फिर आ यह कोवाला लगए हुए है यहाँ फुल्ड एक यहां पर Gob का नेम क्या है दोस्तों इतालिक यहां पर इन्होंने दिया ऑगा बुक का नेम क्या इतालिक आएगा पहले साईगा फिर डवल डोट आएगा फिर publication आएगा और फिर यहां पे यहां पे यह आएगा डोट सरी कौम आएगा और फिर यह राएगा तो दोस्तों आप यहां पे इसको देख ले रहा है यहां पे इसमें क्या difference आ रहा है हमारा यह देखे यह देखा जाए तो MLA style के जैसा ही है लेकिन यहां पे इन्होंने book का जो name है वो book title italic के अंदर दिया हुआ है तो यह इसके अंदर थोड़ा सा difference है इसके अंदर आप बिल्कुल सानी से देख सकते हैं आप इनकी practice करना दोस्तों मैं बार बार कह रहा हूं आपको सानी से समझ में आ जाएगा और आगे हम बात करते हैं दोस्तों और भी कई जैसे referencing style है जैसे ACS है आप इनकी full form पढ़ लेना दोस्तों अगर पढ़ना चाहूं तो देखे वैसे तो इन में से कोई question आज तक नहीं आया है लेकिन फिर भी आप एक बार जरूर reading कर लेना क्या पता इन में से कोई question आज आज आए तो आपके mind में रहेंगे यह full form जी यह देखे जैसे हम आगे ब कि आप notes आपको मिल जाएंगे paid course के इंदर आपको इस अभी notes मिल जाएंगे तो दोस्तों आज के लिए विसी तना ही thank you दोस्तों अगर आपको net और जार्फ चाहिए तो हमारा paid course से जरूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमबर एक 2022 के new updated notes देंगे नमबर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी शिट के यूनिट wise question आपको देखने को मिलेंगे नमबर चार पे दोस्तों आपको unit wise के अलाव और 10 unit की ad free videos देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको paid course में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको math or TI के सभी question का solution प्रवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको ये वताएंगे कि ऐसे कौन से question है जो बार वान exam के अंदर repeat होते हैं तो दोस्तों देख इस बा